आज का वीडियो कापी इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हम करने वाले है Godox V1N राउंड रेड़ फ्लाइट का अंबॉक्सिंग और साथ ही साथ रिव्यू भी तो कंप्लीट इंफ्रमेशन पाने के लिए वीडियो को सुरू सेल एंड तक जरूर देखें साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आपको मिल सके ऐसी इंफ्रमेटिव रिव्यूस की नॉटिफिकेशन सब सब्सक्राइब ले तो जैसे ही हम इसे अन्बोक्स करते हैं वैसे हमारी नजर पढ़ते हैं इस प्रिमियूम केस पर जिसके अंदर है यह गोडॉक्स का वीवन एंड प्लैसलाइट प्लैसलाइट तो आएए इसके कुछ फीचर्स की बात करते हैं इस फ्लैसलाइट को आप कैमरा पर मांट करके भी उसकर सकते हैं और अगर आप विदावर्माउंट यूज़ करना चाहते हैं तो आपको मिलता है एक मिनी स्टैंड जिसकी मदद से आप इसे कहीं भी स्टैंड कर सकते हैं अब बात करते हैं इसकी बैटरी की आपको मिलता है एक 7.2 वाल्ट 2600 mAh लियॉन बैटरी जो आपको ओफर करता है 480 फॉल पावर शॉर्ट्स और आपको मिलता है एक अडाप्टर एक C टाइप केबल और एक चार्जिंग केस हमें इसे साइड कर देता है हमें इसे साइड कर देता हैं आपको रखना है इस बैटरी को इस चार्जिंग केस में और इस C टाइप केबल को इसमें कनेक्ट करना है और फिर इस अडाप्टर में और जैसे हम अपने फोन को चार्ज करते हैं वैसे ही इसे डारेक्टली प्लगिन करके चार्ज कर सकते हैं सबसे जरूरी फीचर्स जिसके वजह से ये फ्लैश लाइट जाना जाता है वो है इसका वाइडर एंगल एज़स्मेंट जो की इसका एवरेज कवरेज डिस्टन्स है 28-105 mm साथ ही साथ इसका ट्रांस्मिशन रेंज एप्रॉप्स 100 मीटर है चलिए ये फ्लैश लाइट आपको कैमरा पर माउंट करके दिखाते हैं आप इस तरह से कैमरा पर फिक्स कर दीजिए और फिर यहां से लॉक कर दीजिए तो हाँ ये अब फिक्स हो गया है अगर फीडबैक की बात की जाए तो मुझे ये प्रोड़क्ट परसनली बहुत अच्छा लगा क्योंकि ये प्रोड़क्ट आपको –7 to 120 degree full angle variation प्रोवाइड करता है और 0 to 360 degree full angle rotation प्रोवाइड करता है